सब्सक्राइब कीजिए mechanic gyan channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरखाटे और मेरा YouTube channel mechanic gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास में है JCB 3DX और आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं रियर व्हील एक्सल हब कैसा फिटिंग करते हैं स्टेप बाय स्टेप। दोस्तों सबसे पहले बता दूं कि इस जेसीबी में प्रॉब्लम क्या था और क्यों हमने इसका रियर व्हील हब को ओपन किया था। रियर व्हील हब का एक बेरिंग टूट गया था और दूसरा जो प्लानिटरी हब है, प्लानिटरी हब भी क्रैक हो गया था और उसके सारे गियर भी टूट गए थे। दोस्तों इस हब का जो भी मटेरियल टूटा था वो हमने ऑर्डर कर दिया था और हमारे पास आ चुका है। अब चलिए हम ज्यादा देरी न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम जेसीबी के पास में आ चुके हैं और हमें अब फिटिंग करना स्टार्ट करना है। उससे पहले दोस्तों हमने सील फिट कर दिया था। अब सील देख सकते हैं दोस्तों किस टाइप से घूम रहा है। चलिए हम पुराने सील में बता देते हैं आपको। ये रहा पुराना सील जो कि इनर है और ये है आउटर। दोनों दोस्तों एक ही साथ में आते हैं और सेट में आते हैं। तो जो पुराना सील है वो सीट के ऊपर जाके जाम हो जाता है और जो ऊपर वाला जो होता है आउटर सील वो उसके ऊपर घूमता है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों हमें बेरिंग को फिट करना है। इसमें दो बेरिंग लगते हैं, एक बेरिंग अंदर साइड फिटिंग होगा और एक बाहर साइड। तो आपको देख लेना है कि बेरिंग हम किस प्रकार से फिटिंग कर रहे हैं, आपको उसी प्रकार से बेरिंग को फिटिंग करना है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको JCB 3DX का पार्ट कैटलॉग चाहिए तो आपको mechanic gyan app में मिल जाएगा, जो कि प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं उसका लोगो इस प्रकार से दिखता है। और इसमें सिर्फ जेसीबी ही नहीं दोस्तों, इसमें सभी टाइप के व्हीकल, मशीनरी, गियरबॉक्स और इंजन के पार्ट कैटलॉग मौजूद है। तो देख सकते हैं हमने पहला बेरिंग फिटिंग कर दिया है। अब उसके बाद दोस्तों हमें हब को फिटिंग करना है। ये रहा हब, देख सकते हैं स्क्रीन पे। तो दोस्तों ये है JCB 3DX का रियर हब और दोस्तों इसी का बेरिंग टूट गया था और हमने इसका जो बेरिंग का कोन है वो चेंज कर दिया है। और हब को फिटिंग करने के लिए आपको एकदम सीधा सीधा फिटिंग करना है और उसके बाद दोस्तों पीछे साइड से इसको एकदम स्ट्रेट पकड़ कर रखना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों हमें दूसरा बेरिंग फिट करना होगा, जो कि आप देख सकते हैं दूसरा बेरिंग हमने कैसे फिट किया है। एक हमने उल्टा फिट किया था और दूसरा जो बेरिंग है वो हमने सीधा फिट किया था। तो दोस्तों जब भी आप फिटिंग करो तो आपको ध्यान देना है, इसी प्रकार से आपको बेरिंगों को फिट करना है। ठीक है एक बहुत पहले एक बंदे ने कमेंट किया था कि सर JCB 3DX का जो रियर हब है उसका जो अंदर वाला बेरिंग है वो किस प्रकार से कैसा फिटिंग होता है। तो मैं उन्हें भी बताना चाहूँगा कि जो ये आज का जो वीडियो होने वाला है, मुझे मालूम है कि इस वीडियो को देखने के बाद में आप लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगी किसी को पूछने की, तो आप ध्यान रखें, ठीक है। तो देख सकते हैं हमने दूसरा बेरिंग भी फिटिंग कर दिया है और उसके बाद दोस्तों हमें हब को घुमा कर देख लेना है कि प्रॉपर घूम रहा है या नहीं, जाम तो नहीं है, ठीक है। तो देख सकते हैं हब एकदम बराबर घूम रहा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमें स्लू फिट करना है। इस पॉकेट का स्लू पार्ट कैटलॉग में और ही कुछ नाम है दोस्तों, ये जनरली जो लोकल भाषा होता है उसमें हम बात कर रहे हैं। अगर आपको रियल में इसका पार्ट नेम और पार्ट नंबर चाहिए तो आप mechanic gyan app को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके सारे स्लू को फिट कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों इसका जो एक्सल स्पॉकेट का जो बोल्ट है ये भी टूट गया था, तो हमने 4 बोल्ट मंगवा लिया है और 2 स्लू जो है नया मंगवाया है, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं ये एक्सल स्पॉकेट, उसके ऊपर एक बड़ा सा लॉक लगा हुआ है और रिंग गियर, इस रिंग गियर में एक्सल स्पॉकेट फिट हो गया है। और उसके बाद दोस्तों हमने पूरा इसको असेंबल कर लिया है। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डायरेक्ट आपको फिटिंग कर देना है। और फिटिंग करने के बाद दोस्तों आपको दो बोल्ट को अच्छी तरह से पहले टाइट कर लेना है, ठीक है। देख सकते हैं हमने 2 बोल्ट लगा दिया है। इसको आपको क्या करना है, अच्छी तरह से पहले इसे टाइट कर लेना है। उसके बाद में आपको फेविटाइट लेना है और फेविटाइट लेने के बाद दोस्तों दोनों जो ट्यूब होता है फेविटाइट का उसको मिक्स कर लेना है और एक एक करके बोल्ट को खोलते जाना है और एक एक करके उसमें फेविटाइट लगाते जाना है उसके थ्रेड के ऊपर। और आपको सारे बोल्ट को अच्छे से फिटिंग करना है और फिटिंग करने के बाद दोस्तों आपको अच्छे से टाइट कर देना है, ठीक है। चलिए किस प्रकार से कर रहे हैं हम, आप देख सकते हैं हमने एक बोल्ट का बता दिया है। आप इसी प्रकार से एक एक करके सारे बोल्टों को अच्छे से टाइट कर सकते हैं। और एक्सल स्पॉकेट के जो 19 नंबर का बोल्ट है उसको कितना टाइट करना है आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से आप एक एक करके सारे बोल्ट को टाइट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है एक्सल। तो जो एक्सल का जो फ्रंट भाग है उसमें जो मीनिंग होता है उस मीनिंग को स्पाइडर किट का जो स्टार गियर होता है उसके मीनिंग से मैच करना है, ठीक है। तो चलिए हमने एक्सल को डाल दिया है। अब देख सकते हैं एक्सल इतना अंदर चला गया है। उसके बाद दोस्तों हमें उसका मीनिंग मैच करना है। सबसे पहले तो सेंटर लेना है, अभी सेंटर हुआ नहीं है तो देख सकते हैं ये सेंटर हो चुका है। अब उसके बाद दोस्तों अब आएगा मीनिंग, तो देख सकते हैं मीनिंग भी एकदम मैच हो चुका है। और हल्का सा एक्सल को हम थोड़ा सा बाहर खींचे देते हैं और बाहर खींचने के बाद दोस्तों हमें क्या रियर व्हील प्लानिटरी असेंबली को फिटिंग करना है। दोस्तों ये एकदम न्यू है, जो कि देख सकते हैं ये जो प्लानिटरी गियर का जो कवर है, कवर भी टूट गया था। और ये देख सकते हैं जो प्लानिटरी का जो गियर है और इसके बेरिंग ये सारे टूट गए थे। तो हमने एक एक करके सारे गियर को हमने ऑर्डर किया था और उसके बाद में इसको फिट कर दिया है। और फिट करने के बाद में पूरा प्लानिटरी असेंबल कर लिया है। और उसके बाद देख सकते हैं एक्सल के ऊपर एक सनगियर लगा हुआ है, उसके ऊपर एक लॉक लगा हुआ है। अगर आपको ये सनगियर चेंज करना है तो सिर्फ एक लॉक निकालना है, सनगियर बाहर आ जाएगा और आप न्यू फिट कर सकते हैं। तो चलिए इसके बाद दोस्तों एक ओरिंग लगता है और ओरिंग के ऊपर हमने एनाबोन लगा दिया है अच्छे से। दोस्तों इसमें जो भी आप एनाबोन या ट्यूब इस्तेमाल करो वो अच्छा होना चाहिए, ठीक है। और जो कि हमने लगा दिया है। और उसके बाद दोस्तों हमें प्लानिटरी असेंबली को फिट करना है। दोस्तों जो हम प्लानिटरी असेंबली अभी जो फिटिंग कर रहे हैं ये थोड़ा नया है तो थोड़ा सा टाइट जाएगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले तो पॉपुलर शॉप के बोल्ट खोल लेना है और उसमें दोस्तों पॉपुलर शॉप को हल्का हल्का आपको घुमाते रहना है और घुमाते रहना है। उसके बाद में धीरे धीरे आपको क्या करना है, जो प्लानिटरी का गियर है, गियर का जो मीनिंग मैच करने के बाद में हल्की हल्की चोटें मारते रहना है ड्रम के ऊपर। ये थोड़ा सा नया है अभी, इसलिए थोड़ा सा टाइट जा रहा है। तो इस प्रकार से आप प्लानिटरी असेंबल को फिट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं प्लानिटरी असेंबल फिट हो चुका है और हमने व्हील बोल्ट लगाकर इसे अच्छे से टाइट कर दिया है ताकि जो एनाबोन हमने लगाया था वो अच्छे से सूख जाए और बाद में लीकेज ना करे। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।